इंदिरा गांधी नहर के अंदर आता हूँ, मैंने आपको पानी दिखाया और उस वीडियो में मैंने आपसे तीन हज़ार लाइक मांगे थे, आपने क्या किए तीस हज़ार। और मैंने वादा किया था ना कि स्टार्टिंग पॉइंट दिखाऊंगा अगर तीन हज़ार लाइक कर देते हो, आपने तो तीस हज़ार कर दिए। तो इसी बात पे वादे के मुताबिक पेश करते हैं आपके सामने हरिका बैराज, जहाँ से निकलती है हमारी इंदिरा गांधी नहर। और मैंने आपको ना ये भी बोला था कि हम इस पूरी नहर की ना परिक्रमा करके आएंगे, तो जी हाँ, हम परिक्रमा वाली वीडियो लेके आ चुके हैं। इसी वीडियो से परिक्रमा वाली वीडियो शुरू हो चुकी है। इंदिरा गांधी नहर की हम पूरी परिक्रमा करने वाले हैं और इस सीरीज़ का नाम रखेंगे राजस्थान नहर परिक्रमा। हम शुरू से लेकर और एंड तक इंदिरा गांधी नहर पर जाने वाले हैं और हम आपको इस नहर को एक्सप्लोर करके दिखाएंगे। ये नहर कहाँ कहाँ पे कैसी नहर है, कौन कौन सी इस पर अच्छे पॉइंट है, सब कुछ आपको देंगे। लेकिन इस वीडियो का लाइक टारगेट भी हम रखेंगे। तो बताओ फिर, क्या इस वीडियो में पच्चीस हज़ार लाइक कर सकते हो? मेरे को लगता है आप कर दोगे। तो इस वीडियो में पच्चीस हज़ार लाइक कर देना। बाकी अभी सीरीज स्टार्ट हो चुकी है राजस्थान नहर परिक्रमा की। कश्तियाँ यहाँ पे तैर रही हैं, मैंने अपने जीवन में पहली बार कश्तियाँ देखी है। बाकी अभी तो पूरी नहर का स्टार्टिंग पॉइंट आपको दिखाना बाकी है, बस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो का बेसब्री से आपको तो इंतजार था, लेकिन मेरे को बहुत ज़्यादा इंतजार था। हमने अपनी पूरी टीम बनाई है और हमारी टीम के अंदर ये हैं मुकेश वर्मा, जो इस पूरी इंटायर जर्नी को मैनेज करने वाली हैं। मतलब हम कहाँ पर रुकेंगे, कहाँ पर जाएंगे। मुकेश जी, आप कुछ कहना चाहोगे? और इसके अलावा हमारे साथ हमारी टीम के अंदर दो तीन लोग और भी हैं जो इंटायर जर्नी हमारी राजस्थान नहर परिक्रमा के अंदर हमारी मदद करने वाले हैं। मेरे पीछे हरिका बैराज है, जहां से हमारी इंदिरा गांधी नहर, हमारी राजस्थान नहर शुरू होती है और लगभग राजस्थान के अंदर छह सौ उनचास किलोमीटर तक जाती है। और हम इस पूरी नहर को एक्सप्लोर करेंगे, कौन कौन सी नहरें इसमें से निकलती है, सारी की सारी जानकारी इस वीडियो में आने वाली है। मैं खुद इस सीरीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। ये हरिका बैराज है, यहाँ से ना दो नहरें निकलती है, एक तो सरहिंद फीडर और एक हमारी राजस्थान नहर, मतलब इंदिरा गांधी नहर पूरे करीब से दिखाएंगे। इस नहर की हिस्ट्री पे हमने एक अलग वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पे एक गुरुघर है और इसके अलावा यहाँ पे कश्तियाँ चल रही हैं, लोग मछली पकड़ रहे हैं। और इसका यहाँ पे तट है ना, वो मिट्टी का है। हमारे राजस्थान में तो पक्का है ना, लेकिन यहाँ पे मिट्टी का है। बाकी आप पूरी वीडियो को एंजॉय कीजिए। हरिके बैराज मतलब कि इस लोकेशन पे ना देखने लायक बहुत सारी चीजें हैं। और एक बात आपको बता दूं, यहाँ पे आप विदाउट परमिशन वीडियो या फोटो नहीं खींच सकते हैं। यहाँ पे पुल पे जगह जगह लिखा हुआ है कि यहाँ पे फोटो खींचना मना है, लेकिन हम उधर की साइड एक पुलिस चौकी बोल सकते हैं, वहाँ पे गनमैन भी हैं। तो हमने वहाँ से पुलिस से परमिशन ली है कि हमें वीडियो शूट करना है। तो उन्होंने बोला कि आप पुल के ऊपर से वीडियो नहीं बना सकते हो, लेकिन यहाँ के बारे में बोला कि आप वहाँ जाके वीडियो बना सकते हो, आपको हम परमिशन दे देते हैं। तो उसी के मुताबिक हम आपको दिखा रहे हैं हमारा हरिका बैराज और जहाँ से इंदिरा गांधी नहर शुरू होती है। अभी आप ना वो देख ही लो कि हरिके बैराज से पानी अपनी इंदिरा गांधी नहर में कहाँ गिरता है और वो स्टार्टिंग पॉइंट जो है ना वो आप देखो। और यहाँ पे जो गेट बने हुए हैं, मतलब हेड है ना, वो अलग ही टाइप का बना हुआ है। आप अपनी खुद की आंखों से देखो।
यहाँ पे लिखा हुआ है राजस्थान फीडर आठ दर चौबीस फुट एक दर, बिल्कुल सेंटर पॉइंट है। और ये है हमारी इंदिरा गांधी नहर का स्टार्टिंग पॉइंट, जहाँ से हमारी इंदिरा गांधी नहर निकलती है। यहाँ के गेट ना ऊपर नहीं उठते हैं, ये गेट घूमते हैं, घूमकर खुलते हैं। आप देखो कितना मस्त नज़ारा है ये। ऐसा नज़ारा आपको हर बार हर कोई नहीं दिखा पाएगा। तो यात्री एनके को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसकी पूरी की पूरी सीरीज आने वाली है। एंड तक हम इस नहर के जाएंगे। इसे हरिका बैराज बोलते हैं, हरिका पतन बोलते हैं। यहाँ पे ना कुछ ही किलोमीटर आगे हरी के गांव है, इसीलिए इस बांध का नाम ना हरिके बैराज रखा गया था। और यहाँ पे दो नदियाँ मिलती हैं, व्यास और सतलुज नदी, जो कि हमारे हिमाचल से आती है। बाकी पंजाब के भाइयों को, हिमाचल के भाइयों को और हरियाणा के भाइयों को और सभी ग्रामवासियों को जो इस नहर को ना नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, उन सभी को तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि वो हमारे राजस्थान को हरा भरा करने में मदद करते हैं। बाकी ये वीडियो हमारी परिक्रमा का पहला वीडियो है। इस वीडियो के अंदर हम इसी लोकेशन को एक्सप्लोर करने वाले हैं, मतलब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं वो सभी आपको दिखाएंगे। बस आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए, यहाँ पे अच्छी अच्छी लोकेशन हम आपको दिखाने वाले हैं। हम हरिके बैराज से लगभग आधा किलोमीटर इधर की साइड आए हैं और मैंने देखा यहाँ पे ना नहर बिल्कुल कच्ची है और जो मछुआरे हैं वो मछलियां पकड़ रहे हैं। इधर है इंदिरा गांधी नहर, यहाँ पे बीच में खाली जगह है, उधर की साइड है सरहिंद फीडर। और वो देखो मछुआरे यहीं से गए थे, हमने जैसे कैमरा ऑन किया तो वो वहां तक मछली पकड़ते पकड़ते चले गए। ये देखो आपको तट दिखाई दे रहा है, मैं ज्यादा आगे नहीं जाऊंगा, यहीं से मैं आपको दिखा सकता हूँ, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये तट मतलब कि जहाँ नहर शुरू होती है ना उसके आधा किलोमीटर आगे ही ना ये नहर बिल्कुल कच्ची है, हमारी इंदिरा गांधी नहर। इस प्रकार से घास फूस है यहाँ पे और इधर देखो यहाँ पे कच्ची है नहर। बाकी मैं इतना दूर खड़ा हूँ यहाँ पे, अगर आप भी ना कभी नहर को या बीच वगैरह को देखने आते हैं ना, या अकेले आते हैं, आपको ध्यान रखना चाहिए जहाँ से बिल्कुल कच्ची मिट्टी हो वहाँ उसके पास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। ये मेरा आपको डिस्क्लेमर रहेगा, हमारी पूरी सीरीज के अंदर ही आपको डिस्क्लेमर रहेगा, क्योंकि हम जो वीडियो बना रहे हैं ना, हम अपनी पूरी टीम के साथ बना रहे हैं। हमें पता है कि हमें कहाँ कहाँ जाना है, कहाँ से परमिशन लेनी है, ये सारी चीज़ें हमने पहले से ही मैनेज कर रखी हैं। समंदर होते हैं, बांध होते हैं, वहाँ पे पानी चलता है और वो इन पत्थरों को ना गोल आकार दे देता है। देखो ये इतने पत्थर यहाँ पे पड़े हैं निकाले हुए। बाकी इसके अलावा जो पत्थर है ना वो ना नहर के तट पे लगाए गए, क्योंकि यहाँ से ना नहर थोड़ी कच्ची रखी गई है। मैं दूर से देख रहा था कि ये पत्थर यहाँ पे टिके हुए कैसे हैं, लेकिन पास में आने के बाद पता चला इनके ऊपर ना लोहे की जाली नुमा बनाई हुई है, तब ये पत्थर यहाँ पे टिके गए हैं। आप ही देख लो इन पत्थरों को। यहाँ पे पानी की स्पीड है ना बहुत ज्यादा है। इस लोकेशन पे आने के बाद में ना मेरे मन में एक ख्याल आया है कि महाराजा गंगा सिंह के दिमाग में कहाँ से ख्याल आया कि अपने राजस्थान के अंदर यहाँ से हम पानी लेके जाते हैं, छह सौ उनचास किलोमीटर दूर तक ये पानी जाता है। बाकी मैं अपना ये सौभाग्य समझ सकता हूँ कि मैं पहला यूट्यूबर हूँ जो इस नहर की परिक्रमा करेगा और इस नहर को स्टार्टिंग से लेकर बिल्कुल एंड तक दिखाने वाला है। मैं जहाँ पे खड़ा हूँ ना, इसके इधर की साइड है हमारी इंदिरा गांधी नहर और वहाँ से इंदिरा गांधी नहर निकलती है। मतलब यहाँ पे है इंदिरा गांधी नहर का स्टार्टिंग पॉइंट जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था, और इधर है सरहंद फीडर, मतलब इसके बीच की बस थोड़ी सी दूरी है ये। वैसे हरिके बैराज ना इतना नहीं है, उधर की साइड भी हरिके बैराज है, लेकिन वहाँ पे ना वीडियो बनाना मना है तो हम वहाँ की वीडियो नहीं बना पाएंगे। लेकिन ये उन्नीस सौ बावन के अंदर बनाया गया था और तभी से हमारे इंदिरा गांधी नहर की शुरुआत की गई थी। अब आप देखिए ये लोकेशन यहाँ पे आने के बाद में ना मेरे को खुद को बहुत खुशी महसूस हो रही है कि मैं वहाँ पे खड़ा हूँ जहाँ पे हमारी इंदिरा गांधी नहर शुरू होती है और राजस्थान तक पानी लेके आती है। ये बहुत मेरे लिए सौभाग्य की बात है। बाकी आप बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। क्या आपको भी मेरे जितना ही मजा आया इस इंदिरा गांधी नहर, हमारी राजस्थान नहर के स्टार्टिंग पॉइंट को देखने के बाद में? बाकी कमेंट कर देना और पच्चीस हजार लाइक करवा देना, ठीक है। और अभी हम हमारी परिक्रमा यहाँ से शुरू कर रहे हैं, हम नहर के साथ साथ आगे जाएंगे और जो भी हम देखेंगे वो सारी जानकारी आपको दिखाएंगे। चलो जी, मिलांगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम सा।